Welcome back दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और लेटेस्ट अपडेट में। और आज के इस अपडेट में हम बात करने वाले हैं S S M B twenty nine के बारे में। राजमौली सर का जो बैक टू बैक प्लानिंग आ रहे हैं शूटिंग से पहले बहुत सारे न्यूज़ वायरल हो रहे हैं और उनका तो एक वर्ड भी वायरल हो जाता है क्योंकि वो अब जो है नेशनली एक ब्रांड बन चुके हैं और आर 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 का झंडा गाड़ने के बाद जिस तरह से नाटू नाटू को जो है अवार्ड मिला है, अब बैक टू बैक अवार्ड्स मिल रहे हैं और उसके बाद साउथ में भी काफ़ी ज़्यादा तारीफ़ें हो रहे हैं एस एस राजमौली सर को लेकर। तो उनका एक अपडेट आया है S S M B twenty nine को लेकर। एस एस राजमौली सर का जो आर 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 मूवी आया था उसमें तीन से चार अलग अलग हॉलीवुड आर्टिस्ट, बड़े बड़े आर्टिस्ट देखने को मिले थे, जिसमें से ओलिविया मोरिस भी एक थे। अब यहाँ पे S S M B twenty nine में भी एक और इम्प्लीमेंटेशन होने वाला है जिसमें हर एक इंडस्ट्री से अलग अलग एक्टर होने वाले हैं, लेकिन सबसे बड़ा जो नाम निकल के आ रहा है वो है टॉम क्रूज़ का नाम। अब टॉम क्रूज़ आएंगे नहीं आएंगे, एक अप्रोच गया है एस एस राजमौली सर की तरफ से, ये कंफर्म अपडेट नहीं है, लेकिन जो कास्टिंग के लिए जो अप्रोच जाता है वो जा चुका है। अब वो इस चीज़ को एक्सेप्ट करेंगे या नहीं करेंगे वो तो नहीं पता, लेकिन अगर टॉम क्रूज़ आते हैं तो पिछली मूवी से बहुत बड़ा इसका वैल्यू जो है बढ़ने वाला है, क्योंकि टॉम क्रूज़ का हॉलीवुड का जो फॉलोअर है वो अपने आप में बहुत बड़ा है, उनका जो मार्केट है वो काफ़ी बड़ा है। और अगर बात करें इसके वी एफ एक्स टीम की, तो एस एस राजमौली का जो नॉर्मल टीम है, जो जिन्होंने आर आर आर, बाहुबली और मगधीरा वगैरह बनाया था, वो टीम तो रहेगा, और साथ ही साथ एवेंजर एंड गेम और बाकी के जो अवतार जिन्होंने बनाया था वो उनके वी एफ एक्स टीम को हायर करने वाले हैं, उनका ये प्लानिंग है। फ्रेंचाइजी तो उन्होंने पहले ही बोल दिया है, और विजेंद्र प्रसाद सर जो इसका स्क्रिप्टिंग कर रहे हैं, जिसका राइटिंग कर रहे हैं, तो उनका भी यही कहना है कि ये मल्टी पार्ट में रिलीज़ होगी, यानी कि इसका सीक्वल भी ऑलमोस्ट डन हो चुका है, लेकिन अभी फर्स्ट पार्ट के लिए जो है प्रोग्रामिंग चल रही है। ये फिल्म ऑलमोस्ट दोनों पार्ट को मिला के हज़ार करोड़ का अराउंड बजट होने वाला है, ऐसा मेकर्स का कहना है। अब ये जो है फ्लोर्स को जुलाई या जून के महीने में जाने वाला है। और अगर टॉम क्रूज के साथ और कुछ हॉलीवुड आर्टिस्ट भी S S M B twenty nine के साथ आके ज्वाइन करते हैं तो ये फिल्म का जो फर्स्ट डे कलेक्शन होने वाला है वो मुझे लगता है मिनिमम इंडिया नेट सत्तर से अस्सी करोड़ मिनिमम ये लेने वाला है। आप चाहे हिंदी बेल्ट ले लो या फिर टोटल इंडिया नेट पांचों लैंग्वेजेस में सत्तर से अस्सी करोड़ आराम से मार लेगा, क्योंकि हॉलीवुड का जो बज है, अगर वहाँ के स्टार यहाँ आके काम करेंगे तो एक अलग ही बज निकलेगा। तो S S M B twenty nine को लेके आप ज़्यादा कितने एक्साइटेड हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तब तक के लिए thank you for watching.